Welcome to computer teaching career by Rakhi Chaubey. इस नोटिस को लेके बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन में थे कि ये फेक है या फिर रियल है। तो ये एक इंटरनल डेटा लीक था, क्योंकि आप सभी अब इसको ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं। देखो, जब भी आप जाओगे ctet dot N I C dot in पे तो आपको लेफ्ट कॉर्नर पे ही दिख जाएगा press release next CTET examination dated thirty zero seven दो हज़ार इक्कीस, मतलब कि ये तीस तारीख के, तीस जुलाई के डेट में ही अपडेट किया गया है। बट ये अपडेट अब दिखेगा आपको, अभी अभी जस्ट ये अपडेट हुआ है। तो आप लोग यहाँ से इस पीडीएफ को डाउनलोड करके देख सकते हैं। ये एक्चुअल में वही है जो डेटा लीक की वजह से दो दिन पहले ही अपन सबके पास पहुँच गया था और जो सर्कुलर हो रहा था। एक बार मैं इसको समराइज कर देती हूँ पहले, इसमें किस किस मेन बातों पे फोकस किया गया है। जब आप स्टार्टिंग में ही इसमें देखोगे तो N E P two zero two zero para five point four emphasis on strengthening of TET to included better test material. कहने का मतलब ये है कि ये कह रहा है आपसे एन ई पी 2020 में जब जो पीडीएफ है ऑफिशियल आप उसका देखोगे 5.4 पैरा ये कहता है आपसे कि जो टेट है उसके 5.4 पैरा के अकॉर्डिंग इस सी टेट के लेवल को इंक्रीज किया गया है। इस पूरे नोटिस को आप पढ़ोगे अच्छे से तो इसमें कहीं भी सिलेबस इंक्रीज करने की, सॉरी सिलेबस को चेंज होने की कहीं कोई बात नहीं की गई है। बस ये इसमें ये कह रहा है कि N E P two zero two zero five point four para के अकॉर्डिंग इसने टेट को बेटर बनाने की बात की गई है, पहले से बेहतर क्वालिटी देने की बात की गई है। इसमें क्लियर ये भी मेंशन है, जब आप नीचे जाओगे यहाँ पे तो आपको क्लियर दिख जाएगा within the existing syllabus of CTET and structure of the question paper, मतलब पहले से जो एग्जिस्टेड सिलेबस है सीटेट का वही है, स्ट्रक्चर भी क्वेश्चन पेपर का एज it is वही है, कोई चेंजेस नहीं है। बट पहले क्या होता था, फैक्चुअल चीज़ें, मतलब सीधी सीधी चीज़ें आप रट लो और वहाँ पे सीधा सीधा क्वेश्चन आपको दिख जाएगा, वो अब नहीं दिखेगा। उसमें क्या है, more of conceptual understanding, application, problem solving, reasoning and critical thinking. तो कहीं ना कहीं इसमें रीजनिंग, मैथ, जीके, मतलब और जो बाकी के टेट होते हैं वहाँ पे जो सा पोर्शन आपको दिखता है वो इसमें दिख सकता है, बट एग्जिस्टिंग सिलेबस वही है। स्टिल अभी भी इसमें ये कुछ क्लियर नहीं किया गया है कि रीजनिंग आएगा ही आएगा, बट इसमें बातें ज़रूर की गई है, तो हो सकता है कहीं ना कहीं इस पोर्शन को इंक्लूड किया जाए। बट स्टिल अभी भी जो पैडागोजिकल कंटेंट है, आप यहाँ पे देखो तो लिखा है pedagogic content knowledge, their knowledge subject in the school curriculum, teaching subject, pedagogic content knowledge. तो कहीं ना कहीं इसने पैडागोजिकल सारी चीज़ें, फिर प्लानिंग, टीचिंग लर्निंग एड्स, इन सब चीज़ों पे जो असेसमेंट मेथडोलॉजी है, इन सब चीज़ों को ही फोकस किया गया है।
हो सकता है रीजनिंग और ये सब चीज़ें ऐड हो जाएं, जो है ना math, problem solving, analytical aptitude, ये सब चीज़ें आपके ऐड हो सकते हैं। बट इसके साथ इसने ये भी क्लियर किया हुआ है कि देखो पेपर ऑनलाइन मोड में होगा, अब ये चीज़ें कंफर्म है, पेपर एनटीए ही लेगा और ऑनलाइन मोड में ही होगा। एग्जामिनेशन आपके दिसंबर, लास्ट दिसंबर 2021 या फिर जनवरी के स्टार्टिंग 2022 में पेपर हो जाएगा अब, ठीक है। और दूसरी बात है, ओ एम आर सीट जो पहले आप लोग फिल करते थे गोले ऑफलाइन, वो नहीं, अब सीधे सीधा ऑनलाइन किया गया है। लोगों में कंप्यूटर लाइक जो इम्प्रूव करना है एजुकेशन को, उसके थ्रू टीचर भी कहीं ना कहीं कंप्यूटर से साक्षात्कार हो, इस वजह से, ठीक है। इसके साथ एक चीज़ और जो अच्छा है इसमें वो ये है कि फैसिलेशन सेंटर आपको दिया जाएगा हर एक ज़िले वाइज, ठीक है। मतलब आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आपका सेंटर होगा, मतलब जहाँ पे भी आप रह रहे हो, तो हर एक ज़िले वाइज आपको क्या है फैसिलेशन सेंटर दिया जा रहा है और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे ऑनलाइन मॉक टेस्ट होंगे। किस तरीके का पेपर आएगा वो सारा ब्लूप्रिंट भी अभी ये सैम्पल पेपर एक ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड करेगा, उससे अपन को आइडिया लग जाएगा कि कैसा पेपर एग्जाम्स में आने को है। इसके साथ जो फैसिलेशन सेंटर है हर एक डिस्ट्रिक्ट वाइज एग्जाम से पहले रेडी किया जाएगा और वहाँ पे आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट जाके तैयारी कर सकते हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। ये भी इस चीज़ इसमें लिखा गया है, तो ये एक अच्छा है, पहले से आपको आइडिया लग जाएगा किस तरीके से पेपर देना है, कैसे एग्जाम पैटर्न होंगे, कैसे टाइम को मैनेज करना है, ठीक है। इस पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, आप वहाँ से डाउनलोड करके इसे अच्छे से पढ़ लीजिए, या फिर ऑफिशियल वेबसाइट अभी थोड़ा सा हैंग चल रहा है क्योंकि अचानक से बहुत सारा ट्रैफिक होगा, तो आप डिस्क्रिप्शन से इस पीडीएफ को पढ़ लीजिए। बाकी और भी कोई चेंजेस अब ऐसा आता है तो मैं आप लोगों को अपडेट दे दूंगी, ठीक है।